Hello everyone, स्वागत है आपका हमारे चैनल NSK Auto Mobile में दोस्तों आज मेरे पास आई हुए BS6 Platina X10 Edge Gear तो guys आज के इस वीडियो में आपको बताऊँगा कि आप BS6 Platina X10 Edge Gear के Service Reminder Time Trip इन सब चीज़ों कैसे Reset कर सकते हो इस वीडियो में आपको पूरे मटर की जान करें देने वाला हूँ ये वीडियो आपके लिए काफी दादा helpful लाएगा तो वीडियो पर end तक बने रहो तो guys बिना time waste की वीडियो को शुरू करते हैं तो guys सबसे पहले मैं आपको बताऊँगा कि आपको Service Reminder के से remove करना Service की जो light होती है उसे आपको कैसे हटाना है तो guys Service Reminder को remove करने के लिए यहाँ पर आपको एस बटन मिलेगा इसे प्रेस करके आपको audio के option पर लाना है Service light audio के option पर ही remove होगी यह है trip 1 और यह है रहा है audio को option उसके बाद आपको 20 हुच को off कर देना करीब 5 सेकंड के लिए और एस बटन को प्रेस करना है और 20 हुच को दो बारा से own कर देना है हमें एस बटन को दबाए रखना जब तक Service light पूरी तरह से remove ना हो जाए कुछ ही सेकंड में Service light बिलिंग करने लएगी और पूरी तरह से हड़ जाएगी तो guys आप देख सकते हो हमाई Service light पूरी तरह से remove हो चुकी है एक बार मैं आपको 20 switch off करके own करके दिखा देता हूँ तो हमाई Service light remove हो चुकी है तो guys अब हमारा जो next काम है वो है time अगर आपके meter का time गलत है तो इसे आपको कैसे set करना है तो guys बहुत easy है guys time को set करने के लिए इसे आपको audio को option पर रखना है और raise बटन को प्रेस करना है कुछी second में time billing करने लएगा मुझे यहाँ पर 9.26 am करना है मुझे यहाँ पर करना है नो अभी यह पीए में आगे और प्रेस करोगे तो am आ जाएगा यह आ गया am तो हमारे घंटे set हो चुके है अब हमें करना है minute set कुछी second में हमारे minute billing करने लगेंगे जैसे ही minute billing करने लगे हमें minute को set कर लेना है मुझे यहाँ पर करना है 26 तो आपको इस बटन को प्रेस करके minute set कर लेना है तो guys आप देख सकते हो हमारे time set हो चुका है अब हमारा जो next सामे वो है trip आपको trip को कैसे reset करना है मतलब zero करना है इसे reset करने के लिए आपको trip के option पर लाना है यह trip इसे reset करने के लिए आपको इस बटन को प्रेस करना है इसे आपको दबाए रखना कुछी second में reset हो जाएगा तो guys आप देख सकते हो यह reset हो चुका है तो guys इस वीडियो में आपको बताया कि आपको कैसे service reminder time trip को कैसे reset करना है और guys अगर आपको अब भी कुछ समझ नहीं आया हो आपका कोई doubt हो कोई सवाल हो तो मुझे comment box ज़रूर लिखिए और guys अगर आप चाहते हो ऐसा ही BSTX Bikes related वी आपको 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 आपक